सब्जेक्ट का हिंदी मिन्स होता है करता तो किसी भी संटेंस में सब्जेक्ट की पहचान कैसे करते हैं पहले आपको ये बताते हैं उसके बाद तब आते हैं कि फर्स्ट पर्सन क्या होते हैं सेकेंड पर्सन क्या होते हैं और थार्ड पर्सन क्या होते हैं चलिए पहले आपको example समझाते हैं, जिसे राम is asleep, राम सोया हुआ है, तो यहाँ पर सोया हुआ कौन है? राम, मतलब किसी sentence में, जिसके बारे में बात होती है, या जो किसी कार को कर रहा होता है, इसको बोलते हैं subject, यह राम is asleep, asleep मतलब सोया हुआ, राम सोया हुआ, यहाँ पर सोया हुआ कौन है? राम, he होता तो, he हो जाता है, see होता तो, see हो जाती, सीता होती तो, सीता हो जाती, यहाँ पर राम सोया हुआ है, कोई कार नहीं कर रहा है, इसलिए राम हमारा क्या हो गया? subject, सोहन is reading a book, सोहने किताब पढ़ रहा है, यहाँ पर पढ़ने का काम कौन कर रहा है, किताब को पढ़ने काम कौन कर रहा है? सोहन, इसलिए सोहन क्या हो गया हमारा? subject, जिसको बोलते हैं करता, he can go to market, वह बजार जा सकता है, यहाँ पर जाने का काम कौन कर रहा है? उसको बोलते हैं subject यहाँ पर पहले वाले sentence में राम हमारा subject है दूसरे वाले sentence में सोहन हमारा subject है तिसरे वाले sentence में ही subject है चलिए अब आपको देखते हैं आगे subject के parts यह आपको जानना बहुत जरूरी है subject मतलब करता है इसकी पहचान कैसे करते हैं जैसे आप पहचानेंगे, first person मतलब बोलने वाला, इंगलिस grammar में इसका बहुत important, इसके बीना इंगलिस grammar को हम समझ ही नहीं सकते, first person मतलब बोलने वाला, singular, singular का मतलब होता है, एक question, यदि my, जैसे my, I का मतलब होता है, मैं मुझे या मेरे, यदि first person बोलने वाले पर मैं अकेला यदिस का ही रहेंगा, तो I रहेगा, फहाँ पर मैं, मुझे या मेरे जिसका हिंदी होता है, plural में, हम वी, रहेगा, जिसका meaning होता है, हम, हम लोग, हम सब, य्या हमने बोलते हैं, और इसके बात होता है, second person में सुनने वाला, second person का मतलब होता है, सुनने वाला, जो सामने की व इस सुनता है तो इसको 2nd person बोलते है 2nd person में similar में भी you होता है और plural में भी क्या रहता है you, you मतलब होता है तुम, आप, तुमने, तुम सब you, आप, तुम, तुम सब, तुम लोग यहां पर आपको समझ में आ गया होगा कि subject के 2nd person में similar में भी you रहता है 3rd person बोलते हैं 3rd person बोलते हैं जिसके बारे में बात करें जाती है यदि similar रहेगा तो इसमें आएगा plural रहेगा तो इसमें तो अब देखे 3rd person similar में कौन कौन आता है he, this year, she, that year, it year यह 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 बोल सकते हैं उसके बाद राम होता है पूरुष के लिए जो यूज होता है सीता इस्त्री के लिए किवल एक वरस्त की बात हो रहे table एक वरस्त का नाम मतलब chair एक वरस्त cat बिली एक लिकिन यही 3rd person यह similar है 3rd person plural का मतलब 2 लोगों की 2 या 2 से अधिक जैसे राम और श्याम तो यहां पर राम और श्याम 2 लोग है दे मतलब एक से ज्यादा लोगों के लिए बीज ए लोग मतलब एक से ज्यादा वरस्त की विए दो जैवे लोग एक से ज्यादा tables दिखे यहां पर table था लेकिन यहां पर tables हो गया मतलब 3rd person similar में एक की बात की जाती है और plural में कई की बात हो जाती इन सभी को बोलते है 3rd person इन सभी को बोलते है 3rd person plural subject क्योंकि plural वाले कालम में है तो plural का मतलब यह होता है दो या दूसरी अधिक की बात होती है राम और श्याम दे दीज दोज tables मतलब एक से जादा tables की बात हो रही chairs, kites, eats तो यहां आपको समझ में आ गया होगा कि subject करता की पहचान में 1st person बोलने वाला similar में I होता है plural में B होता है 2nd person मतलब सुनने वाला similar में भी यू रहता है plural में भी यू रहता है 3rd person 3rd person का मतलब होता है जिसके बारे में बात कीजिए similar में यह सभी आएंगे तो आप इसको अच्छे से याद करने याद करने का trick क्या है 1st person में singular में I हो भी 2nd person में singular में भी यू plural में यू 3rd person singular subject बोलते है 3rd person singular subject 3rd person plural subject मतलब आप कैसे याद करेंगे 1st person singular subject 1st person plural subject 2nd person similar subject 2nd person plural subject 3rd person similar subject 3rd person plural subject मतलब इस अभी याद करने का trick है इसको याद करना बहुत ज़री क्योंकि किसी sentence में हम subject की पहचान करते हैं क्या होता है कौन singular होता है कौन plural होता है कौन 3rd person होता है इसके बारने में बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम जो tense परते हैं या कोई भी sentence परते हैं तो वहाँ पर इसकी बहुत ज़रूरी है झाल झाल